नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, यदि हम आज से 50 साल पहले की बात करें तो आज से लगभग 50 साल पहले हावड़ा से नई दिल्ली के लिए जो राजधानी एक्सप्रेस चलती थी उसकी अधिकतम स्पीड 120 की होती थी। आज ये ट्रेन 130 की स्पीड से चल रही है, यानी कि 50 साल में मात्र 10 किलोमीटर की स्पीड बढ़ी है। इससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारी रेलवे किस तरीके से काफी धीमी रफ्तार में ट्रेनों को अपग्रेड कर रही है। उनके जो इक्विपमेंट्स हैं वो काफी ज्यादा पुराने हो चुके हैं, जिन्हें बदलना काफी ज्यादा जरूरी है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पे ढिलाई बरती जा रही है और इसी का जो परिणाम है वो हमें रेल दुर्घटनाओं के रूप में देखने को मिलता है। दोस्तों, ऐसी ही एक रेल दुर्घटना हुई है कटिहार यानी कि मनिहारी से जयनगर के बीच चलने वाली जानकी एक्सप्रेस के साथ में, और यह हादसा हुआ है समस्तीपुर दरभंगा जयनगर रेल सेक्शन में। दोस्तों, कैसे हुआ ये रेल हादसा, आज हम इसी पे बात करेंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और आप अपनी राय भी कमेंट करके बताएं कि हमारी रेलवे को इस प्रकार की दुर्घटनाओं को रोकने के लिए क्या सब करना चाहिए। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे इस घटना की बात करें तो ये घटना हुई है आज से लगभग तीन दिन पहले सुबह के लगभग आठ बज के पचास मिनट पे। यहाँ पे होता यूं है कि कटिहार से जब जानकी एक्सप्रेस खुलती है तब सुबह सवेरे ये ट्रेन समस्तीपुर पहुंचती है और समस्तीपुर के बाद ये ट्रेन निकल जाती है दरभंगा जंक्शन की तरफ। लेकिन दोस्तों, जब ये ट्रेन थलवाड़ा और हायाघाट रेलवे स्टेशन के बीच में काफी तेज रफ्तार से गुजर रही होती है तभी एकाएक इस ट्रेन के ओएचई में प्रॉब्लम आ जाती है और इंजन का जो पेंटोग्राफ होता है वो ऊपर लगे ओएचई वायर में उलझ जाता है और एक जोरदार आवाज होती है। दोस्तों, जैसे ही यह घटना होती है ट्रेन के ड्राइवर तुरंत ही इमरजेंसी ब्रेक को अप्लाई करते हैं। काफी संख्या में यात्री जो थे वो भी डर जाते हैं और ट्रेन से उतर जाते हैं। फिर वहां पे आती है रेलवे की टीम। तकरीबन तीन घंटे का समय लगता है पूरी तरीके से समस्या को खत्म करने में, यानी कि ओएचई वायर को ठीक करने में और ट्रेन को आगे भेजने में। इस दौरान बिहार संपर्क क्रांति, शहीद एक्सप्रेस, जयनगर इंटरसिटी जैसी तमाम जो ट्रेनें हैं वो अलग अलग रेलवे स्टेशन पे खड़ी रहती है। दोस्तों, इस घटना पे आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही मिलेंगे फिर के साथ। जय हिंद, जय भारत।